एक छोटा सा काम करना है और उसके बाद कुछ इस तरीके से आपका अनार का पौधा भी फलों से भर जाएगा। अगर फल नहीं आते थे तो फल आने लगेंगे, फलों का साइज़ बड़ा हो जाएगा और जो फलों का कलर है वो भी एकदम एस्कॉटिक निकल के आएगा। तो वो छोटा सा काम क्या है, कैसे करना है, क्या सावधानी रखनी है, सब कुछ इस video में हम आपको बताने वाले हैं। अगर आपकी कोई शिकायत है या फिर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं। हम जो प्रक्रिया आपको बताने वाले हैं ये किसानों का तरीका है और किसान इसी तरीके से बढ़िया बढ़िया बड़े बड़े अनार लेते हैं। यहाँ पर एक अनार का पौधा गमले में हमने लगा रखा है, हम इसी पर यह प्रक्रिया आपको करके दिखाएंगे। अगर आपका पौधा चाहे ज़मीन पर है या गमले में, दोनों जगह ये काम करेगा। तो नवंबर दिसंबर में या फिर जब आपके अनार के पौधे पे फल फूल नहीं आ रहा हो, उस समय आपको करना ये है कि इस प्रक्रिया को शुरू करें। सबसे पहले आपको अपने अनार के पौधे में पानी रोक देना है, ड्राई करना है मिट्टी को। और पहचान करेंगे कि जब पत्तियां इस तरीके से मुरझाने लगें, आप देखिए यहाँ पर ये गुलाब है, इसकी पत्तियां एकदम सही हैं और ये अनार का पौधा है, इस पर हमने पानी रोक दिया है तो इसकी पत्तियां मुरझा रही हैं, पीली पड़ रही हैं। अब आप समझ सकते हैं कि अब दूसरा चरण शुरू करने का सही समय है। एक बार मिट्टी हम खोद के देखते हैं कि नमी तो नहीं है, क्योंकि अगर नमी होगी तो हमारी ये प्रक्रिया अच्छे तरीके से काम नहीं करेगी। तो पानी रोक दीजिए। ज़मीन में आपको थोड़ा पहले रोकना होगा और गमले में आप ज़्यादा दिन पानी ना रोकें, चार पाँच दिन में ही आप जो है प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। इसके बाद ये जो पतली पतली आपको ब्रांच दिख रही है ना, एक सिकेटियर लीजिए और पेंसिल कटिंग कीजिए। पेंसिल की मोटाई तक ही आपको ब्रांच रखनी है। उसके बाद जितनी भी पतली ब्रांच हैं उन्हें आपको कट कर देना है। यहाँ हम अपने पौधे की ग्रोथ रोकेंगे। कुछ पौधे ऐसे होते हैं कि अगर वो ग्रोथ करते रहें तो उस पर फल फूल नहीं आता है, या फल आएगा भी तो उसका साइज छोटा हो जाएगा और उसी पौधे में से अनार का पौधा है। यहाँ पर जो आपको छोटी छोटी ब्रांच दिख रही है ना, सूख गई हैं, इन्हें भी आपको कट कर देना है, क्योंकि अनार के पौधे पे जितनी ज़्यादा ब्रांच रहेंगी, जितनी ज़्यादा पतली ब्रांच रहेंगी, उस पर उतने ही कम फूल आएंगे, या फूल अगर आ भी गए तो फल का जो साइज़ बनेगा वो बहुत छोटा बनेगा। इसके अलावा ये ब्रांच सूखेंगी तो इन पे मकड़ी रोग आने की संभावना है, जिससे कैंकर रोग बन जाएगा, या यानी कि आपके अनार के पौधे पे जो है धब्बे पड़ना शुरू हो जाएंगे। कुछ इस तरीके से आपको अपने अनार के पौधे की सफाई कर लेनी है, साफ़ कर देना है, पत्तियां तोड़ देनी है और ब्रांच काट देनी है।
ब्रांच काट दी। अब इसके बाद अगर पौधा गमले में है, जैसे बारह इंच के गमले में है, तो आप 25 परसेंट भाग, लगभग आप मान के चलिए चार से पाँच इंच मिट्टी की आप गुड़ाई करेंगे। और अगर ज़मीन में है तो दो बाई दो, दो फीट चौड़ाई में और दो फीट उसके चारों तरफ सर्कल में आप मान लीजिए इतनी जगह, और लगभग आधा फीट गहराई में आपको जो है मिट्टी खोदनी है। पौधे के चारों तरफ दो बाई दो का एक घोरा घेरा बनाइए, मिट्टी खोदिए और गमले में कुछ इस तरीके से मिट्टी निकाल लीजिए। इसके बाद आपको लेना है ये कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट खाद यहाँ पर हमने लिया है। आपके पास अगर काव डंक यानी कि गोबर खाद हो तो गोबर खाद ले सकते हैं। कोई भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, गोबर खाद सबसे बढ़िया है। उसके बाद अगर वर्मी कंपोस्ट मिल जाए तो वह लीजिए। चौदह इंच के गमले के लिए आपको कम से कम आधा केजी ये कंपोस्ट लेना है और ज़मीन के लिए आप कम से कम पाँच से दस केजी कंपोस्ट लेंगे। अगर आपका पौधा ज़मीन में लगा है, तीन वर्ष का पौधा है, तो कम से कम पाँच या दस किलो वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद। सिंपल सी प्रक्रिया है। एक बार पुनः गुड़ाई करेंगे जिससे मिट्टी भुरभुरी हो जाए, जो रूट बाउल है वो कट जाए, क्योंकि अगर रूट बाउल नहीं कटेगा तो गमले में पौधे की ग्रोथ रुक जाएगी, पौधा पीला पड़ना शुरू हो जाएगा। गुड़ाई कर ली है, जो हमने गोबर खाद लिया था वो डाल दिया है और उसके बाद हाथों से हम उसे एक समान करेंगे। और इसके बाद जो हमने इसमें से मिट्टी निकाली थी उसकी एक पतली सी लेयर ऊपर से लगा देंगे। इससे ये फ़ायदा है कि जब भी हम पानी देंगे या अन्य काम करेंगे तो हमारा जो खाद है वो पानी के साथ बहकर बाहर वेस्ट नहीं होगा। बस इतना सा ये छोटा सा काम आपको अनार के साथ सीजन में कम से कम दो बार तो करना ही है। दो फसल आप ले रहे हैं तो दो बार कीजिए। अब इसके बाद पानी दीजिए, भरपूर पानी दीजिए और खूब पानी दीजिए और छोड़ दीजिए इसे एक सप्ताह के लिए। अगले सप्ताह जब आप देखेंगे तो इस पर जो है चेंजिंग शुरू होना प्रारंभ हो जाएगा। यहाँ पर हमने पानी भर दिया है और एक बार पुनः भर देंगे, नीचे तक नमी पहुँच जानी चाहिए। अभी हमें इसमें पानी देना है। कुछ इस तरीके से एक सप्ताह बाद आपका अनार का पौधा दिखेगा और ये जहाँ पर नई नई आपको ब्रांच दिख रही है ना, इन सभी पर फूल आएंगे। और आपको आ, महीने में एक बार पुनः कोई भी फर्टिलाइज़र फिर पौधे में देना है और जब आपके पौधे पे फल आ जाएं तो पुनः फर्टिलाइज़र देना है। इस तरीके से आपका अनार का पौधा जल्दी ही फल फूल से भर जाएगा।